ये क्या चीज है? ये है एक वो टूल, वो मशीन। पीछे की तरफ क्यों फोकस कर रहा है? हमें यहाँ पे फोकस करना है। Good morning, good morning, good morning दोस्तों, क्या हाल है, कैसे हो? बढ़िया हो, टकाटक हो, चाव चाव हो, माओ माओ हो? <laughs> तो आज हम बात करेंगे इसके बारे में। ये क्या यंत्र है, ये क्या चीज होती है, क्या है, इससे होता क्या है और ये किस काम आती है। आप लोग सोच रहे होंगे भाई कैसी बकवास कर रहा हूं मैं। आप लोगों को तो सबको पता है कि ये भाई एक कैमरा है, फोटो खींचने के काम आता है। लेकिन हम में से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्हें ये नहीं पता कि ये यूज कैसे करते हैं और ये क्या काम करता है। बेसिक नॉलेज है आप लोगों को, लेकिन फोटोज बनती कैसे हैं और ये प्रोसेस क्या है, इस प्रोसेस के बारे में थोड़ी सी जानकारी देने की कोशिश करूंगा आपको, और शायद उससे आपकी जो ये Photography की जर्नी है, सफर है जिस पर आप निकले हुए हो, वो बेहतर हो पाए। आपका दोस्त, आपका यार, आपका हमदम, आपका प्यार, Ashok Verma. ये चीज है कैमरा, इसको हम देखते हैं अपनी आंख के थ्रू, और हम अपनी आंख, यार ये इधर उधर क्यों फोकस कर रहा है, मुझे ये नहीं समझ में आ रहा। मेरे ऊपर फोकस करो दोस्त, मेरे ऊपर फोकस करना है, और तुम पीछे की तरफ अगर फोकस करोगे तो गड़बड़ हो जाएगी। हाँ, तो ये एक वो टूल है जो हम देखते हैं, मतलब जो इंसान की ये वाली आंख है ना, आंख ये जो देखती है, उसको इसके द्वारा देखकर हम कोई चीज आपके सामने प्रेजेंट करते हैं। एक एक्चुअल देखने का प्रोसेस है और दूसरा दिखाने का प्रोसेस है। तो हम अपनी आंख से देख रहे हैं और इसके थ्रू हम दिखाने की कोशिश करते हैं। अब जो हम देख रहे हैं वो एक हमारी सोच है, वो हमारा एक एक्सपीरियंस है, यानी कि हमने जो जो इस दुनिया में देखा है, जो जो एक्सपीरियंस करा है, वो कुछ भी हो सकता है, जो हमने पढ़ा है, जो हमने मूवीज देखी हैं, जो हमारी जिंदगी में होता है, जिन लोगों से हम बातचीत करते हैं, जिन लोगों के साथ हम उठते बैठते हैं, हमने सनराइज देखा है, सनसेट देखा है, फूल देखे हैं, पत्ते देखे हैं, रोड देखी है, हम हर रोज देख रहे हैं। लेकिन हम जब फोटो खींचने जाते हैं हम इसके थ्रू देख रहे होते हैं, और इसके अंदर होता है एक व्यू फाइंडर। वो जो व्यू फाइंडर है वो जो साइड में चीजें आ रही हैं, लेफ्ट में, राइट में, ऊपर, नीचे, उन चीजों को काट देता है। यानी कि हम कंपोज करते हैं उसको उस तरह से दिखाने के लिए जैसा हम दिखाना चाहते हैं या जैसा हम सोच रहे हैं। इसी में ज्यादातर लोग मात खा जाते हैं, क्योंकि हम जो अपनी आंख से देख रहे हैं वो कुछ और होता है और जो हम दिखाना चाहते हैं वो कुछ और होता है। थोड़ा सा कंफ्यूजिंग हो रहा है, कंफ्यूजिंग होएगा, लेकिन ये चीज एक ज्ञान की ऐसी चीज है जो अगर आप समझ लो तो भाई आपकी Photography ना, हम जो अपनी आंख से देखते हैं, जो भगवान ने हमें दी है, ये भाई बहुत सेंसिटिव है। ये अंधेरे में भी देख लेती है, इसमें कोई ग्रेन्स नहीं आते हैं, फटाफट फोकस कर लेती है, कलर्स को अपने आप बैलेंस कर लेती है, यानी कि कोई व्हाइट बैलेंस नहीं करना पड़ता, कोई फॉग नहीं होता, ना हमें लेंस चेंज करने की जरूरत पड़ती है। लेकिन ये जो मशीन है ये लिमिटेड है, ये भगवान ने नहीं बनाई, ये इंसान ने बनाई है, तो इसमें बहुत सारी कमियां हैं। ये वैसे नहीं देखती है जैसे हमारी आंख देखती है। तो सबसे बड़ा पॉइंट जो आपको ध्यान रखना है हमेशा, जब भी आप Photography कर रहे हो, कोई पिक्चर खींचने की कोशिश कर रहे हो, तो ये चीज भूल जाओ, जैसे आपकी आंख देखती है वैसे ही ये कैमरा देखेगा, ये वैसे नहीं देखेगा। तो भाई गड़बड़ हो गई ये तो हम सोच रहे थे जैसा मैं देख रहा हूं वैसा ये देख लेगा, नहीं, ये भाई थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड होता है। इसको एक बार आपको समझना पड़ेगा कि ये यंत्र चलता कैसे है और इसकी लिमिटेशंस क्या है। अब ये अलग-अलग तरह की मशीनें होती हैं, कुछ कम लाइट में पागल हो जाती हैं, इसमें लेंस चेंज कर सकते हो तो आप वाइड देखने लगोगे, आप टेली लेंस लगा दो तो आप क्लोजअप ले सकते हो, अंधेरे में पिक्चर लेनी है तो आप आईएसओ बढ़ा सकते हो। किसी में भाई छोटा सेंसर होता है, किसी में भाई बड़ा सेंसर होता है। इंसान की आंख तो एक जैसी होती है, कोई सेंसर अलग बड़ा छोटा नहीं होता। तो देखा तो आपने बहुत कुछ और सोच भी लिया, आइडिया भी आ गया, लेकिन उसको दिखाना कैसे है, सारा खेल इसी चीज का है। और जो दिखाने में हमारी मदद करता है, यानी कि जो हम पिक्चर प्रोड्यूस कर रहे हैं, वो ये टूल है। तो गलती हम ये करते हैं कि हम इसको तो समझते नहीं हैं, और जब इसको नहीं समझते हैं तो ये भाई गड़बड़ कर देता है और फिर पिक्चर वैसी नहीं आती जैसा आपकी आंखों ने देखा था। तो करना क्या पड़ा, कैसे करें, कैसे लाएं अच्छी वाली पिक्चर, उसका सबसे पहला कदम ये है कि आप इस चीज को समझो। इसमें कोई ऐसे हजारों वो नहीं है कि मतलब चीजें जिसको आपको कंट्रोल करना है, सिर्फ तीन चीजें हैं जिसे आपको समझना पड़ेगा। एक है भाई शटर, यानी कि ये वाला जिसको आप दबाते हो। दूसरा है भाई अपर्चर, जो यहां से चेंज करते हो, अलग-अलग कैमरा में अलग-अलग जगह होती है। और एक तीसरी चीज है आईएसओ। तो आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी इस चीज को समझने के लिए और इनको अपने कन्वीनियंस के हिसाब से, अपनी सोच के हिसाब से, अपने आइडिया के हिसाब से या अपनी आंख के हिसाब से कैसे मैनिपुलेट करना है। क्योंकि ये जो पागल सा बंदा है ना, ये है तो बहुत धांसू चीज और बहुत कुछ कर सकता है अगर इसके ऊपर आपका हाथ बैठ जाए। पर हम इंसान गलती यही करते हैं कि हम सोचते हैं कि भाई कैमरा है, ये दो लाख का कैमरा है, ये पांच लाख का कैमरा है, तो ये जादू कर देगा। ये जादू नहीं करेगा, ये मशीन है, ये कंट्रोल नहीं करेगा, आपको इसको कंट्रोल करना है। जब आप ये सीख जाओगे और आप इसको अपनी उंगलियों पे नचाने लगोगे तो ये आपको वो दिखाएगा जो आप दिखाना चाहते हो और लोगों को। उसके लिए आपको भरसक और बहुत सारी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी और इसीलिए वो फर्क दिखता है आपको मेरी पिक्चरों में और अपनी पिक्चरों में। आप रह रह कर सोचते हो कि यार ये कैसे खींच लेता है, ये वैसे कैसे दिखा देता है, हम क्यों नहीं दिखा पाते हैं? क्योंकि आपने वो वाली प्रैक्टिस नहीं करी है भाई साहब, आपने अपना हाथ नहीं बिठाया है इस डब्बे के ऊपर। आपको अपना हाथ इस डब्बे के ऊपर बिठाना है, इतना तगड़ा बिठाना है कि मतलब आप आंख बंद करके भी ना आप बोल दोगे ओए होए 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 ऐसे होगा ये पिक्चर। जितनी प्रैक्टिस आप करोगे, जितनी बार आप गलतियां करोगे, जितनी बार इस कैमरा को उठाओगे और समझने की कोशिश करोगे कि ये काम किस तरह से करता है, उतना आप मजबूत होते जाओगे, उतना ही ये फिर आपकी उंगलियों के ऊपर नाचने लगेगा। और जिस दिन ये भाई नाचने लगा ना, आप फिर औरों को भी नचाने लगोगे। तो क्या हम समझे, हमें इसे नचाना है, ना कि ये हमें नचाए। ये तो मशीन है, इसे अच्छे से नचाना नहीं आता हमें। भगवान ने देखो हमें क्या तगड़ी चीज दी है, ये आंख। ये आंख ही है जो देखेगी और लोगों को दिखाएगी। समझ गए? करें कंट्रोल इस चीज के ऊपर। ये जो हिल रहा है ना, आप इसको अपने हिसाब के हिसाब से नचा पाओगे। देखना और दिखाना, यही खेल है Photography का। मिलते हैं फिर हम अगले वीडियो में। Till the next time, take care, bye bye and ciao. <laughs>